आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel the comic book reader में। और आज के दिन हम लोग पढ़ेंगे ramlal chotiwala part two voicemode में। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देखिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए अगर आप नए हैं तो। अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो फ़ोन क्या झक मारने के लिए किया है? दूसरी तरफ से रिसीवर इतनी जोर से क्रीडल पर पटका गया कि रामलाल उछल पड़ा। फिर थोड़ा संभला और बड़बड़ाया, पाँच हजार की बात करते हैं कातिल सिंह, रामलाल के इरादे को नहीं हिला सकता। रामलाल का इरादा हिमालय पर्वत जितना वजनी है। कातिल सिंह, मैनेजर, हत्यारा क्लब। आप बजरबट्टू ही है ना? तुम्हें क्या नाम भूलने की बीमारी है? पाँच हजार लाए हो? रामलाल ने पचास पचास के नोटों की गड्डी जेब से निकालकर टेबल पर रख दी। कातिल सिंह ने गड्डी उठाई। किसका कत्ल करना है? रामलाल का। कौन रामलाल? वह शाम को तुम्हें शंड मुशंड रेस्टोरेंट में मिलेगा। मैं उसे पहचानूंगा कैसे? हाँ, तुम रामलाल को पहचानने की बात करते हो, जिसे लाखों की भीड़ में पहचाना जा सकता है, जिसकी चोटी की मिसाल कुतुब मीनार से दी जाती है, वही रामलाल है। बस बस, पहचानने के लिए काफ़ी है। अब ये बताओ कातिल भैया कि तुम कत्ल करने के लिए हथियार कौन सा इस्तेमाल करते हो? चाकू। च- चाकू? ये बारह इंची रामपुरिया मेरा यार है, जिसका कत्ल करना होगा है, इसका सारा फल मैं उसके पेट में घुसेड़ देता हूँ। प- पेट में? पेट में घुसेड़ने के बाद मैं चाकू को इस तरह घुमाता हूँ जैसे तरबूज फाड़ने के लिए घुमाया जाता है। बस पेट फटते ही मेरा शिकार फिनिश। फ- फिनिश का क्या मतलब होता है कातिल भैया? फिनिश का मतलब फिनिश, खत्म। न नहीं, यह तरीका तो बहुत खतरनाक है। रामलाल अच्छा आदमी है, उसे इतनी तकलीफ से नहीं मारना चाहिए। तो तुम्हें क्या? अरे वाह, क्यों नहीं, मुझे तो सब कुछ है। तुम चाहते क्या हो? देखो कातिल भैया, रामलाल बहुत अच्छा आदमी है, उसका इत- अंत इतना खतरनाक नहीं होना चाहिए। जरा प्यार से मारना उसे। तो तुम बोलो, कत्ल कैसे करना हो? सुनो, शंड मुशंड रेस्टोरेंट में घुसते हो तुम उसका नाम पूछना। जब नाम बता चुके तो उससे हाथ मिलाना, बात करना, कहना कि तुम्हें बड़ी तारीफ सुनी है उनकी। फिर कुछ देर गप्पे हाँकना, उसके बाद डिनर। मुझे दावत उड़ानी है या उसका कत्ल करना है? कत्ल दावत उड़ाने के बाद करना है। किसी को मारने से पहले क्या तुम उसे पेट भर खाना भी नहीं खिला सकते? शतनी सेंस तो होना ही चाहिए तुम्हें। खैर, जब वह खाना खा चुके और फिंगर बोल में हाथ धो रहा हो, उसी क्षण रिवॉल्वर निकालकर तुम्हें उसे शूट कर देना है। याद रहे, गोली उसके माथे पर लगनी चाहिए ताकि एकदम मर जाए। तड़पना नहीं चाहिए रामलाल, समझ रहे हो ना? सब समझ रहा हूँ। अगले दिन रामलाल अपने कमरे में बैठा पत्र लिख रहा है।
लिखने के बाद पत्र कोट की जेब में डाल डाला और कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। कुछ देर कुर्सी को देखता रहा, फिर, मैं जा रहा हूँ, ए मेरी प्यारी कुर्सी, अब तुझे कभी चू चू नहीं करनी पड़ेगी। मैं शंड मुशंड रेस्टोरेंट जा रहा हूँ, वहाँ जहाँ कातिल सिंह की गोली इसका नाम कर देगी। अब मैं तुझ पर बैठने के लिए कभी नहीं आऊँगा। तू रोना नहीं, देख तू रोना नहीं। रामलाल बोल, मेरी प्यारी कुर्सी, ना जा, मुझे छोड़कर ना जा। देख ऐसा ना बोल, नहीं मैं तो मैं रो पड़ूंगी। कातिल सिंह के हलक में पाँच हजार रुपये उतार चुका हूँ। अब अगर वे वहाँ नहीं गया तो फोकट में उसकी हो जाएंगे। पाँच हजार वसूल करने मुझे शंड मुशंड रेस्टोरेंट जाना ही होगा। मैं किसके सहारा जिंदी रहूंगी रामलाल? अरे कुर्सी होकर ये कैसी बातें कर रही है, मुझे रोना आ जाएगा। रामलाल दौड़कर कुर्सी से लिपट गया और रोने लगा। ड्राइंग रूम में रामलाल और रहीम। मैं जा रहा हूँ रहीम। कहा हुजूर? जहाँ से कोई वापस नहीं आता। ऊपर जा रहे हो क्या? हाँ। जाइए सरकार, जरूर जाइए, खुदा टकटकी लगाए आपका इंतजार कर रहा है। लो मेरा यह प्रेम पत्र स्वीटी को दे देना, शंड मुशंड रेस्टोरेंट में। दरवाजे से दाखिल होते कातिल सिंह को देखते ही रामलाल का चेहरा पड़ गया। थूक सटकाने उसने होठों पर जीभ फेरी। कातिल सिंह वहीं खड़ा किसी की तलाश करने की कोशिश कर रहा था। रामलाल पर नजर पड़ते ही वह उसके पास गया। साथ ही गाने भी लगा, हम छोड़ने वाले महफिल को याद आए कभी तो मत रोना। हेलो, नहीं हिलना, तेरे बाप का राज है क्या? क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ? रामलाल कहते हैं मुझे। क्या मैं आपके बाप का नाम जान सकता हूँ? बाप का क्यों? क्योंकि मैं बाप का नाम जानने के बाद बेटे का नाम बता सकता हूँ, बत्ती से दिखा के। ऐसा? जी हाँ, मेरे बाप का नाम जालिम सिंह है, तो तुम्हारा नाम कातिल सिंह होगा। कमाल है, आपको कैसे पता चल गया रामलाल जी? हमको ऐसे ही पता लग जाता है, रामलाल बड़ा टैलेंटेड आदमी है, बत्ती सी दिखा के। आप तो बिल्कुल वैसे ही है रामलाल जी जैसा सुना था। क्या सुना था हमारे बारे में? बड़ी तारीफ सुनी थी आपकी। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? पर बत्ती सी दिखा कर बैठिएगा उधर। रामलाल ने मेरे और तुम्हारे संबंधों को लेकर इतनी गलत बात सोच कैसे दी स्वीटी? तुम तो जानते हो साजन, वे थोड़े शक्की मिजाज के हैं। उनका शक दूर करने का मैंने एक तरीका सोच लिया है। आगे की कहानी को जानने के लिए अगले पार्ट का इंतज़ार कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और आपको हमको आपकी कमेंट का इंतज़ार रहता है। धन्यवाद।